कल हुई fatf की मीटिंग में एक ज़बरदस्त नाटकीय घटनाक्रम हुआ, जो पाकिस्तान के लिए किसी सदमे से कम नहीं था। दरअसल कल पाकिस्तान को हर बार ब्लैक लिस्टेड होने से बचाते आ रहे चीन सऊदी ने इस बार पाकिस्तान का साथ छोड़ दिया और पाकिस्तान को चेतावनी देने वाले देशों में शुमार हो गए। पाकिस्तान को चेतावनी दी गई कि अगर उसने अगले चार महीनों में आतंक के खिलाफ सकारात्मक कार्रवाई नहीं की तो उसे ईरान और नॉर्थ कोरिया की तरह ब्लैक लिस्टेड कर दिया जाएगा और इस चेतावनी का समर्थन सऊदी और चीन ने भी कर दिया, जबकि पाकिस्तान हर बार की तरह इस बार भी यही उम्मीद लगाए बैठा था कि सऊदी और चाइना उसे बचा लेंगे और ग्रे लिस्ट से बाहर निकलवा देंगे, पर कल जो हुआ उसकी उम्मीद तो पाकिस्तान ने भी नहीं की होगी। दरअसल चीन के आतंक के मुद्दे पर बार बार पाकिस्तान का साथ देने की वजह से भारत के साथ उसका तनाव बढ़ता जा रहा था और दुनिया में भी उसकी किरकिरी होती जा रही थी। और पिछले वर्ष मोदी शी जिनपिंग की मीटिंग में भारत ने चीन को स्पष्ट शब्दों में कह दिया था कि पाकिस्तान का लगातार सपोर्ट करने से दोनों के रिश्ते बिगड़ सकते हैं। अब जबकि चीन कई मोर्चों पर हर तरफ से घिरा हुआ है, ऐसे में वो दोबारा पाकिस्तान को बचाकर भारत की नाराजगी मोल नहीं ले सकता था। चीन को अपनी अर्थव्यवस्था सहित हर मुद्दे पर भारत की सख्त जरूरत है। दूसरी तरफ सऊदी भी पाकिस्तान को सबक सिखाना चाहता था। दरअसल जब से इमरान खान पीएम बना है तभी से वह सऊदी की इस्लामिक देशों के नेतृत्व को चुनौती देने वाली हरकतें करता रहता है, जिसका ताजा उदाहरण पिछले महीने मलेशिया में होने वाली इस्लामिक समिट थी, जो तुर्की, मलेशिया और पाकिस्तान को लेकर होनी थी। ये सीधा सीधा सऊदी को चैलेंज था, जो सऊदी के पैसों पर पलता हो और वही उसे चुनौती दे, ये सऊदी को कैसे मंजूर होगा। यही कारण था कि इस बार सऊदी भी भारत के साथ आया। पाकिस्तान का साथ केवल तुर्की ने दिया, जो आजकल पाकिस्तान के काफी करीब आ रहा है। दरअसल एर्दोगन वापस से ऑटोमन एम्पायर टाइप मुस्लिम दुनिया का लीडर बनना चाहता है, जिसके लिए वो तुर्की को एक परमाणु संपन्न देश बनाना चाहता है और इसमें पाकिस्तान से अच्छा साथी कोई और नहीं हो सकता, क्योंकि पाकिस्तान पैसों के लिए परमाणु बम तकनीक पहले भी बेच चुका है। कल सऊदी चाइना का भारत के साथ आना एक कूटनीतिक जीत और भारत के लगातार बढ़ते अंतर्राष्ट्रीय दबदबे को दिखाता है।